तो Ben 10 का अब तक का सबसे पावरफुल एलियन एलियन एक्स ही माना जाता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर एलियन एक्स को हम साइड में रख दें तो उसके बाद आप लोगों के माइंड में सबसे पहले नाम आएगा एटॉमिक्स का, कि एटॉमिक सेकंड सबसे पावरफुल एलियन है। लेकिन मेरे हिसाब से मैं मानता हूं कि यहाँ पे बेन के पास दो ऐसे एलियन है जो कि एटॉमिक्स से भी काफी ज्यादा पावरफुल है और बेन उनकी पावर्स को कंट्रोल ही नहीं कर पाता और उनकी फुल पावर के बारे में अभी तक बेन को पता ही नहीं है। जी हाँ, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ क्रोमास्टोन और क्लोकवर्क की। और आज हम बात करने वाले हैं कि आखिर क्लोकवर्क और क्रोमास्टोन में कौन ज्यादा पावरफुल है, क्योंकि ये दोनों ऐसे एलियन है Ben 10 यूनिवर्स के जिनकी फुल पावर अभी तक रिवील ही नहीं की गई। हाँ, हमें क्रोमास्टोन और क्लोकवर्क की कुछ ऐसी पावर देखने को मिली जिससे हमें पता लगा कि क्रोमास्टोन तो प्लेनेट तक को डिस्ट्रॉय करने की कैपेबिलिटी रखता है, वहीं पे क्लोकवर्क यूनिवर्स तक को डिस्ट्रॉय करने की कैपेबिलिटी रखता है। लेकिन अगर यही दोनों करेक्टर आपस में कभी बैटल करते हैं तो यहाँ पे विनर कौन होगा, इस टॉपिक को पूरी तरह से आज हम क्लियर करने वाले हैं। तो अगर आपके माइंड में भी ये क्वेश्चन आता है कि इन दोनों में कौन ज्यादा पावरफुल है तो इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियो देखने को मिलती रहे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की हमारी इस ऑसम वीडियो को। तो यहाँ पे इन दोनों करेक्टर की कुछ डिटेल्स के बारे में हम लोग जानते हैं। मुझे पता है कि आप लोग पहले से जानते हो, लेकिन आप लोग इस वीडियो में अच्छे से समझ लो। तो सबसे पहले मैं आपको क्रोमास्टोन के बारे में बताऊं तो इसकी फर्स्ट अपीयरेंस हमें Ben 10 एलियन फोर्स में देखने को मिली थी, जहां पे क्रोमास्टोन की फुल पावर के बारे में बेन को कभी पता ही नहीं लगा। हाँ, टेट्रैक्स ने जब डायमंड की बॉडी से क्रोमास्टोन को बाहर निकाला था और वहां पे हमें देखने को मिला कि क्रोमास्टोन के पास फ्लाई करने की पावर है और वो यूनिवर्स में कहीं पे भी ट्रेवल कर सकता है। इसके अलावा इन पावर्स के बारे में तो आप लोग जानते हैं कि क्रोमास्टोन जो एनर्जी को एब्जॉर्ब कर सकता है, थंडर को एब्जॉर्ब कर सकता है और यहाँ पे ग्वेन के सारे मैना को भी अपनी बॉडी में एब्जॉर्ब करके अटैक कर सकता है। उसके बाद अगर हम बात करें क्लोकवर्क की, तो क्लोकवर्क की फर्स्ट अपीयरेंस हमें Ben 10 थाउजेंड के थ्रू देखने को मिली थी, यानी कि अल्टीमेट बैन के थ्रू देखने को मिली थी, जहाँ पे अल्टीमेट बैन हमें देखने को मिला था और उसने क्लोकवर्क की पावर का यूज किया था। बाद में अल्टीमेट बैन ने बैन की अल्टीमेट्रिक्स में क्लोकवर्क को डाल दिया था और उसके बाद हमें Ben 10 ओमनिवर्स में दोबारा से क्लोकवर्क देखने को मिला, जहां पे न्यू ओमनिट्रिक्स में उसका डीएनए अनलॉक था। अब Ben 10 अल्टीमेट एलियन में तो हमें ये बात का पता लग गया कि यहाँ पे क्लोकवर्क के पास टाइम पावर्स है जिनका यूज करके वो पास्ट एंड फ्यूचर देख सकता है। लेकिन धीरे धीरे Ben 10 ओमनिवर्स में हमें ये चीज एक्सप्लेन कर दी गई, यहाँ पे क्लोकवर्क जो है टाइम में आगे या पीछे नहीं देख सकता, उसके अलावा भी बहुत कुछ कर सकता है और यूनिवर्स में कहीं भी ट्रेवल कर सकता है, अपने टाइम पावर का यूज करके टाइम में आगे या पीछे ट्रेवल कर सकता है और किसी को अपने साथ ट्रेवल करा भी सकता है। और उसके पास पावर है कि वो अपने टाइम रे का यूज करके किसी को स्टॉप कर सकता है, किसी को भी रियलिटी से रिमूव कर सकता है और यूनिवर्स तक को डिस्ट्रॉय करने की कैपेबिलिटी रखता है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि अगर इन दोनों करेक्टर के बीच कभी बैटल होती है तो यहाँ पे विनर कैसे डिसाइड होगा, क्योंकि दोनों का ही पावर लेवल काफी ज्यादा है। एक तो प्लेनेट तक को डिस्ट्रॉय करने की कैपेबिलिटी रखता है, दूसरा जो है यूनिवर्स तक को डिस्ट्रॉय करने की कैपेबिलिटी रखता है। उस बेस पे देखा जाए तो क्लोकवर्क जो है काफी ज्यादा पावरफुल है। लेकिन अगर आप लोग क्लोकवर्क की पावर को अच्छे से देखो और क्रोमास्टोन की बॉडी को अच्छे से देखो तो आपको इस बात का पता होना चाहिए कि क्लोकवर्क की जो टाइम पावर्स है वो क्रोमास्टोन की बॉडी पे असर ही नहीं करेगी, क्योंकि क्रोमास्टोन किसी भी तरह की एनर्जी को एब्जॉर्ब कर सकता है। यानी कि अगर वो टाइम रे का यूज़ करता है तो क्रोमास्टोन यहाँ पे टाइम रे को जो है अपनी बॉडी में एब्जॉर्ब कर लेगा। और वैसे भी आप लोग जानते हैं कि क्रोमास्टोन की जो बॉडी है क्रिस्टल से बनी है और क्रिस्टल की कोई भी एज नहीं होती, यानी कि उसको कभी खत्म ही नहीं किया जा सकता। तो टाइम पावर्स का असर क्रोमास्टोन की बॉडी पे नहीं होता और यहाँ पे वो इजिली क्लोकवर्क की टाइम पावर्स को जो है एब्जॉर्ब कर सकता है और उसके बाद क्लोकवर्क की बॉडी पे एक अटैक से भी क्लोकवर्क को हरा सकता है। क्योंकि हम लोग ये बात जानते हैं कि क्लोकवर्क की बॉडी पे अगर सही से अटैक कर दिया जाए तो यहाँ पे क्लोकवर्क को इजिली हराया जा सकता है। तो अगर इन दोनों करेक्टर के बीच बैटल होती है तो क्लोकवर्क चाहे तो अपने टाइम पावर का यूज़ करके टाइम को स्टॉप कर सकता है, लेकिन वो रियलिटी से क्रोमास्टोन को इरेज नहीं कर सकता और क्रोमास्टोन की बॉडी पे टाइम रे का कोई भी असर नहीं होगा। तो यहाँ पे मैंने आपको कुछ पॉसिबिलिटीज एक्सप्लेन कर दी है कि कैसे दोनों करेक्टर ही काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और बैटल हो जाए तो कौन यहाँ पे विनर होगा। अब आप लोग कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको क्या लगता है इन दोनों करेक्टर में कौन ज़्यादा पावरफुल है और कौन इस बैटल का विनर हो सकता है। तो कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलना। आज की हमारी ये वाली वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो चलिए मैं मिलूँगा आपसे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग पहले अपलोड की गई सारी वीडियोस देख सकते हो, वो काफी ज्यादा औसम है।